अभिप्राय, अभिमत, अभिव्यक्ति, इसके स्वातंत्र्य की सीमा भी है, लेकिन उसके स्वातंत्र्य के कदर करना, सम्मान करना यह भी आवश्यक है। एक समाज के संस्कृति के विकास में चिंतन करने वाले, लेख लिखने वाले, कविता में अपने मन की बातों को, हृदय की भावना को अभिव्यक्त करने वाले लोग शब्द जो लिखते हैं उस पर आपत्ति यदि होती है तो उस समाज शायद अपने बौद्धिक स्तर को, अपने पक्वता को स्तर को अभी भी पाना बाकी है, ऐसे हो जाएगा। इसलिए इसको सहन करना, ऐसे मैं उस शब्द का उपयोग नहीं करता हूं। हमें देखना चाहिए। इसलिए हर बात पर झगड़े, विवाद, झंझट, नफरत, द्वेष, लड़ाई यही होते जाएंगी तो कविता ये बंद हो जाएगी, लेखन लिखना मुश्किल हो जाएगा। हाँ, दूसरों की भावनाओं को चोट नहीं लगनी चाहिए, ये तो ठीक है, लेकिन दूसरों की भावनाओं को चोट नहीं लगनी चाहिए, लेकिन दूसरों की भावना को सही दिशा मार्गदर्शन देने वाले समाज के ऐसे ज्ञानी, अनुभवी, अनुभावी लोकनेता लोग जब सत्य बोलते हैं उसको नतमस्तक होकर स्वीकार करते हुए आगे बढ़ना, उसके अंदर के ज्ञान के रश्मि को देखने के साहस रखना, यह भी आज उतना ही आवश्यक है, ऐसे हमको मानना चाहिए।